calculate the area bounded by the line x plus y equals 10 and both the coordinate axis coordinate axis का मतलब x axis and y axis यहाँ पर equation है x plus y equals 10 तो हम लेख सकते हैं y equals 10 minus x एक table बना लेते हैं जिसमें x की जगा पर जगा 10 रखूं तो y आगा 0 और x की जगा 0 रखूं तो y आगा 10 अब हमें इन दोनों points को draw करना है 10 और 0 कहां पर होगा माल लिए 10 है और 0 और दूसरा है 0 और 10 इसको हमें लिया था 10 0 और इसको लिया था 0,10 अब हमें क्या करना है कि area find out करना है इस line का और coordinate axis के बीच का that means यह वाला area और यह area कितना होगा यहां पर है 90 दिग्री तो actual में triangle बन रहा है इसको अब ले सकते हैं O A B जिसमें base O B की length कितनी है 10 unit तो area हो जाएगा half times base times height two five zero ten fifty square unit यह आपका area हो जाएगा उढ़ा हो जाएगा हो यह